यू अट सब गाइस कैसे हैं आप सभी लोग वेलकम बाक टो आप चैनल एमलेश विड्स एंड गाइस वेलकम बाक टो अनदर स्पेक्टाक्लर विडियो आज हमने ओर किया है फ्रेश मेन्यू से फ्रेश मेन्यू पर एक ओफर चल रहा है जिसमें अगर आप जुमैटो पर जा हमने जो चीजे और की है हम करने वाले हैं अज एक फुल इंग्लिश ब्रेक्फस्ट हमने एक आइटम यह मगाई है दूसरा हमने मगाया है एक वीड सैंडविच तो यह आप देख सके हैं यहां पर डिलिवर हो चुका है हमें फुल इंग्लिश ब्रेक्फस्ट मैंने अभी तक चैनल पर ट्राई नहीं किया है ओफ लाइन भी ट्राई नहीं किया है तो आज पहली बार आपके सामने ट्राई करने वालों थोड़ा सा पढ़ा भी मैंने इसके बारे में के फुल इंग्विश ब्रेक्फस्ट जो है जो लोग रहते हैं लंडन में या यूके में वो पहले करते हैं इसकी अनपैकिंग ताट काफी सही हुआ है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको कोई भी डिश मिल जाएगी आज के लिए और रुपीस तो यह शायद हमारा है सैंविच इस पे लिगा है फ्रेश कोल स्लो सैंविच यह इसका नाम है आपको स्क्रीन पर भी आ रहा होगा जो हमने मगाया है and this is the dish of today which is full English breakfast इनके पास दो ऑप्शन थे एक था इनके पास English breakfast और इनके पास था दूसरा full English breakfast दोनों की description मैंने पड़ी पर दोनों की description same थी एक का प्राइस था 229 एक का प्राइस था 249 बट दें दोनों ही 100 पे प्राइची है तो वो हमें चाहिए होगी बट देन आप देख सकते हैं इसका कैसा है size portion एक बंदे की लिए शायद ये कम पड़ जाएगा बट देन अगर इसको breakfast की तरह खाएं तो I think इसमें काफी चीज़े हैं ये पहले चीज़ आपको मिल जाती है hash brown इसको कहते हैं ये जो कि मुझे लग रहा है अपना full टिक्की वाला हिसाब किताब जैसे कि आप देख सते हैं ये टिक्की टाइक का कुछ हमें मिला है साथ में हमारे पास है sausage ये है chicken sausage जो I think Britishers काफी खाते ह हैं और ये हमें मिला है scrambled eggs तो ट्राइब करता हूँ कटलर ये अपने पास है नहीं तो हाथ से ही ट्राइब करेंगे पहले scrambled eggs को लगाते हैं इसके साथ तो ट्राइब करके बताते हूं कैसा है टेस्ट हम एक यूनीक चीज है इसमें वो यह है कि जो टिक्की टिक्की वो लूम है इसको में जो टिक्की का जो combination है इस scrambled eggs के साथ तो एक बड़ा यूनीक सा flavor दे रहा है दूसरी चीज के साथ ट्राइब करता हूं जो कि है sausages माइंड यू यह साथ जो है यह फ्राइब नहीं है यह बॉइल है और इस पर हलका साथ जो है उन्हें फ्लेवर डाला है एक ब्लैक पेपर का जो कि टेस्ट बहुत अच्छा दे रहा है बाकि अगर आपको ब्रेकपस्ट करना हो आप चाहते हैं को लाइफ ब्रेकपस्ट रहे तो आइचिंग यह पोर्शन काफी सही है बाकि अंदर की फिलिंग में आपको दिखाई चुका हूं जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह ब्राउन इस नतिंग बट एक टिक्ति साथ में सॉसेज और यह स्क्रैंबल एग्ज तो यह ओफर जो है वह आज ही चल रहा है ठीक है दूसरी आइटम भी एक बार देख लेते हैं रादकि मैं ट्राइं नहीं करूंग क्योंकि वह है वेच ऐसा नहीं कि मैं वेच खाता वीट सैंडविच इस नॉट आ फाइबर वाला जो रेगुलर ब्रेड होता है वह वाला सैंडविच नहीं है यह वीट सैंडविच है और इसको अगर मैं खोल के देखता हूं तो इसके अंदर है थोड़ी सी मियोनीज कैबिज और थोड़ा ब्लैक पेपर तो यह भी आपको अगर चाहते हैं कि आप एक लो क्यालरी डाइट खाएं या थोड़े अपनी हेल्थ को लेकर तो आपको फ्रेश मेन्यू इस दे बेस चॉइस काफी ओफर्स ने उनके पास तो गो चेकाउट फ्रेश मेन्यू और आज की वीडियो में इतना ही आपको मिलता हूं अगली घग सुंदी अशार करे थी ओब साफब इस बाद बाद अब। झालर को की जग दो भी खर लेकर बाता हैं को आपको हले खर पाको हले हैं कि मरे पह उत्क opensवे हैं